वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो शुभारंभ का सिलसिला जारी है, चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, रुकने थमने का नाम ही नहीं ले रहा। और हम हैं Prince Sainik School, Prince NDA academy के कैंपस में, जहां आज एक बहुत ही बेहतरीन library, digital plus conventional library 80 seat की, उसका शुभारंभ अभी हो चुका है और इस लाइब्रेरी की विजिट कराते हैं। लाइब्रेरी बच्चों के डेवलपमेंट के लिए एक अहम हिस्सा होती है और एक संस्था में रिच लाइब्रेरी होना अपने आप में एक मजबूत संस्था का परिचायक होता है। तो मैं चाहूँगा एक बार चारों तरफ दिखाएं। इधर डिजिटल प्लस कन्वेंशनल लाइब्रेरी के अलग-अलग पोर्शन बने हुए हैं, डिजिटल कंप्यूटर्स के टर्मिनल्स लगे हुए हैं, ईयरफोन के साथ बच्चे अपना कंटेंट पढ़ रहे हैं। इधर फिजिकल कन्वेंशनल लाइब्रेरी के हिसाब से चारों तरफ बुक्स ही बुक्स हैं, हजारों की संख्या में बुक्स रखी हुई हैं और बच्चे बुक्स का लाभ उठा रहे हैं। तो सबसे पहले चर्चा करते हैं ब्रिगेडियर साहब से। लाइब्रेरी का एक बच्चे के डेवलपमेंट में बहुत बड़ा रोल माना जाता है, उस पर आप कुछ शब्द कहें।
अ, मैं ये कहना चाहूँगा कि जिस बच्चे ने पढ़ना सीख लिया, मतलब रीडिंग हैबिट जिसने डाल ली, और फिर ये हैबिट लाइफ लॉन्ग अगर बन जाती किसी भी इंसान के लिए, वो कहते हैं कि books are your friends, read and as many as you can, and, uh, ये जस्ट
ji, कोई दोस्त नहीं और के, के लिए किताबें हो तो भी काम चल जाता है, बशर्ते कि उसका पढ़ने में इंटरेस्ट हो।
काम चल जाता है, इंटरेस्ट हो, बिल्कुल।
ये
You don't need anybody else, company of books is the best company.
ji, Very good.
So here we felt the need कि हमारे पास में एक ऐसी लाइब्रेरी हो जिसके
लाइब्रेरी तो पहले भी आपके पास थी, लेकिन इतनी, इतनी लाजवाब नहीं थी।
वो अभी लाइब्रेरी के अंदर अलग-अलग तरह के students आते हैं, सिक्स क्लास से लेके ट्वेल्थ क्लास तक।
जी, थोड़ा आगे चलते जाएं। हाँ,
तो उसी तरह से हमने बुक्स का चयन किया है। छोटे बच्चों के ज़्यादातर इलस्ट्रेटेड टाइप्स ऑफ बुक्स होती है जिसमें फिगर्स वगैरह, फिर वो क्यूरियोसिटी ज़्यादा होती है तो टेल मी वाई सीरीज टाइप की होती हैं।
और मैं देख पा रहा हूँ फ्रेंच डिक्शनरी, अरे तो अंग्रेजी में भी गड़बड़ चल रही है और फ्रेंच और आ रही है बीच में।
मैं <laughs> कुछ है जो फ्रेंच कभी फ्यूचर में को सोचते हुए कि शायद कोई ऑप्शन सब्जेक्ट ले ले।
जी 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 नहीं, आपने लोटस वैली और फ्लोरेटो वर्ल्ड स्कूल में फ्रेंच के टीचर्स हैं, पिछले दिनों एक वीडियो जारी किया था, बच्चे बहुत अच्छा फ्रेंच भी बोल रहे हैं।
हम्म। और हमारे पास में बुक्स हैं, जैसे आप ऊपर देखिए hindi का एक सेक्शन अलग है और इंग्लिश के अलग-अलग, अ, जिसको अंग्रेजी में जेनरस, जेनर बोलते हैं, अ, मिलिट्री हिस्ट्री पे भी है, साइंस पे भी है, साइकोलॉजी के ऊपर है, और जो हमारे बड़े बड़े शेक्सपियर है, इवन जेन ऑस्टिन, उसकी भी बुक्स हैं।
जी जी जी।
सो, तकरीबन हमने जो भी इम्पोर्टेंट
ये साहित्यकार भी इतना लिख गए, इतना लिख गए कि कई बार मुझे तो लगता है किस किस को पढ़ा जाए।
किस किस को पढ़ा जाए,
जी, लेकिन बहुत खूब लिख के गए।
हाँ, सबका अलग अलग अपना अपना स्टाइल था।
जी
और मैं चाहता हूँ कि बच्चे कम से कम every week they should draw one book and get educated, and उससे we will allow them to have two two books at any given time. दूसरा है कि अगर बच्चों को यहाँ पे कुछ और क्यूरियोसिटी आती है जो बुक्स में नहीं मिल रही है, उसके लिए वो दस टर्मिनल लगाए गए, तो आप सर्च कर सकते हैं और उस
जी जी। एयरपोर्ट टर्मिनल की तरह के टर्मिनल है क्या?
हाँ <laughs> कंप्यूटर टर्मिनल्स है, तो उससे अपना आ, कुछ भी वो फिर इनको बिल्कुल।
जी। गूगल सर्च कर सकते हैं, गूगल का जमाना है। जी।
और हम एक फैसिलिटी भी देंगे, जैसे किसी बच्चे को
पुराने जमाने में जाके कहते थे महाराज बाबा बताओ, इसलिए आजकल गूगल बाबा बोलने लग गए।
गूगल गूगल बाबा, and if somebody wants two three pages print out, that facility will also be provided, so student can take the print out.
जी ji. वाह, Means एक से बढ़कर एक फंक्शंस फीचर्स हैं। डिजिटल लाइब्रेरी है, कन्वेंशनल लाइब्रेरी है, तरह तरह की बुक्स हैं और बुक्स के साथ साथ ही देखिए एनवायरनमेंट को कितना फ्रेंडली बनाया गया। एक रूटीन लाइब्रेरी में बच्चा एकदम कड़क होकर बैठ जाता है और वो दस पंद्रह मिनट में कमर है वो कड़क होने लग जाती है। यहाँ बहुत ही कंफर्टेबल आप देख सकते हैं। ब्रिगेडियर साहब थोड़ा बैठ के देखें, देखिए वाह, एकदम कंफर्टेबल सिटिंग है इधर। और इधर मैं एक दूसरी पोजीशन में भी इधर आए, देखें इधर भी बैठ के देखना चाहेंगे। बेटा आराम से बैठे, देखिए बैठिए बैठिए, देखो ये भी बैठने में एकदम कंफर्टेबल, आराम से बैठ सकते हैं। अपने बारे में बताएं बेटा पहले।
Twelfth class.
So I'm Yogita. When I come Prince, I feel very good because it helped me to communicate others and also improve my speaking skills. It's a, it's a type of growth for me.
वाह, Very good, बहुत अच्छा। तो देखो कंफर्टेबल जगह है जिसमें तरह तरह से बैठ के बच्चा पढ़ाई कर सकता है। अब मैं बुलाऊंगा इधर गोस्वामी जी, आप आए। कल बुक्स आप अरेंज कर रहे थे, फोटो भेज रहे थे, तो इस लाइब्रेरी के क्या क्या विशेष फीचर्स हैं शॉर्ट में बताएं।
अपनी जो लाइब्रेरी है वो ए लाइब्रेरी है, ए लाइब्रेरी कह सकते हैं इसको। साथ में कन्वेंशनल लाइब्रेरी है जिसमें ट्रेडिशनल सिस्टम के तौर पे भी अपने पास बुक्स वगैरह है, यहाँ पे फिक्शंस वगैरह है इंग्लिश के, और hindi का सेक्शन हमारा शॉर्ट रखा गया है।
books books बुक्स इंग्लिश की ज़्यादा है,
Ninety percent of books are English medium only.
SSB में भी इंग्लिश को प्रायोरिटी रहती है, इसलिए बुक्स ज़्यादा इंग्लिश की रखी गई।
बिल्कुल sir. Near about seven hundred books encyclopedia books है जो अपने पास में हमने ऑर्डर किया था, और टू थाउजेंड के अराउंड जो बुक्स है जिसमें फिक्शंस है, स्टोरी बुक्स है, जनरल बुक्स है, जनरल नॉलेज बुक्स है, इस तरह के जो NDA में काम आने वाली लगभग किताबें हमने ऑर्डर करी है और आगे और भी इनको बढ़ाएंगे।
But this is this is just the beginning. Our aim is to take the uh, strength to 10,000 books.
10,000, बहुत बढ़िया। तो मीन्स आप देख सकते हैं यहाँ तो जो रैक दिख रही है भविष्य में ये पूरी भरी हुई दिखेंगी और बच्चे पूरे दिन इसका मॉर्निंग टू इवनिंग इसका लुत्फ ले सकते हैं। कर्नल साहब आप पधारें। कर्नल वीर सिंह जी जादौन साहब यहाँ हैं, तो कर्नल साहब बताएं, लाइब्रेरीज आज तो नया ही वातावरण बच्चों को देखने को मिल रहा है।
नमस्कार। यस सर, आपने बिल्कुल सही बोला। और मुझे याद आता है कि एक फ्रांसिस बैकन हुए हैं साहित्यकार, उन्होंने बोला था कि reading make it a full man, कि रीडिंग अपने आप को व्यक्तित्व को संपूर्ण बनाता है। तो आज ये सब बच्चे यहाँ पे NDA और जो sainik school के हैं उनको पूरा पूरा इसका फ़ायदा मिलेगा और इनके व्यक्तित्व के विकास के लिए ये एक माइलस्टोन साबित होगा आगे चल के।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
Another thing that we have here is that 6 to 10th, 6 to 10th, uh, we'll have one library period, if not every day, at least twice in a week.
Yes please.
We'll give them an opportunity to come here during the, uh, academic, uh, class timetable.
Academic calendar time table,
And in any case, it is open in the evenings. They can come at their convenience and can make use of it.
बहुत बढ़िया। तो आप कुछ डिलन साहब का व्यू लें, फिर कुछ बच्चों का व्यू लें। डिलन साहब, लाइब्रेरी पे आजकल बहुत जोर है, इधर भी लाइब्रेरी है, पिपराली रोड कैंपस में भी इनॉग्रेशन होने वाला है, नई लाइब्रेरी इसका काम जगह जगह चल रहा है। अब की बार तो swimming pool, library, sports courts, नई नई फैकल्टीज, बड़ी एकेडमिक टीम बाकी नहीं छोड़ी जा रही है।
डॉक्टर साहब, ये सेंट्रली एयर कंडीशनर लाइब्रेरी है जिसके अंदर बच्चे कूल एंड कंफर्ट जोन में यहाँ जैसा आप देख पा रहे हैं बच्चे पढ़ रहे हैं। sainik school और NDA ACADEMY के बच्चों के लिए आने वाला समय, आने वाले पल बहुत यादगार बनने वाले हैं। आने वाले समय में यही बच्चे आगे जाके कहेंगे कि Prince Sainik School और Prince NDA ACADEMY की वो लाजवाब लाइब्रेरी जिसके अंदर हम कूल एंड कंफर्ट जोन में आके बैठते, पढ़ते पढ़ते और इस प्रकार की हैबिट बन गई कि अब हमारी ये सबसे अच्छे फ्रेंड ये बुक्स बनती जा रही हैं। डॉक्टर साहब।
बहुत गजब, बहुत गजब, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो इधर कुछ बच्चों का भी ओपिनियन ले लें। लाइब्रेरी में बच्चे बैठे हैं, किताब फॉर्मेलिटी के लिए तो नहीं पकड़ रखी है इधर। हाँ बेटा, पहले अपने बारे में बताएं, फिर इस लाइब्रेरी के बारे में बताएं।
Sir, my name is Ayushi.
इधर कैमरे की तरफ बताएं,
Sir, my name is Ayushi, and I have seen a lot of changes in this, uh, campus. So, yeah, last year from September.
कितने समय से आप यहाँ पे हैं? तो इतने महीनों में आपने यहाँ क्या-क्या चेंजेस देखे हैं?
Sir, there are a lot of changes and a good, great changes in myself, like in my communication skills, the way I contact to everyone, and the teachers are just fabulous. And talking about this library, and I have seen this, there are a lot of great books right now here. So I think till then I will complete my 12th, there will be a great changes in me. Thank you so much, sir.
बहुत बढ़िया, लंबी उम्मीद आपने पाल ली है कि जब इतने डेवलपमेंट्स बराबर देखने को मिल रहे हैं सितंबर से मार्च तक इतने डेवलपमेंट्स हैं तो बारहवीं तक तो दसवीं की बच्ची है, बहुत सारे डेवलपमेंट्स, बहुत सारे इनोवेशंस और बहुत सारी कॉम्पिटेंसी बच्चों में डेवलप हो जाएगी। कंप्यूटर पे लगे हुए हैं बच्चे। यस, छोटे छोटे gentleman, very good very good. क्या नाम है बेटा अपना, बताएं।
My name is Aditya Mishra. I study in class 7th. I am from UP.
Mishra ji, UP जी, इलाहाबाद से।
Yes. No, sir, Farkhabad.
Very good ji.
Yes, sir.
Are you happy with this library?
Many. Yes, sir, I am happy.
Very good very good,
And yes, sir.
You will be coming often here? Eh? Sure, you'll make use of these books.
Yes, I will.
बहुत बढ़िया। तो लाइब्रेरी की तरफ आगे बढ़ते हैं, बच्चों के राय मशवरा जान लेते हैं और इधर तरह तरह की बुक्स दिख रही हैं। यस बेटा, आप बताएं।
Yes, sir. My name is Jalak and I'm from Saurashtra, Gujarat.
Saurashtra, Very good.
Yes, sir. The best.
Saurashtra Gujarat से आप आए हैं, उधर तो खाने में मीठा मीठा ज़्यादा चलता है, इधर मीठा मीठा दिखता नहीं ज़्यादा।
Yes, it's very. <laughs> Yes, sir. Uh, in nights the sweets is.
Sweet is there. तो वहाँ तो हर चीज़ में खट्टी मीठी इमली वाला टेस्ट आता है।
Yes, sir.
गुजरात में हम गए थे एमबीबीएस करने के लिए एक बार, Many dishes.
Many dishes, sir.
तो इधर खाना वाना सेट हो गया आपके?
Yes, lots of. Yes, sir. I am living in hostel last 6 years.
छः साल से हॉस्टल में रह रहे हैं, ग्रेट ग्रेट।
Yes, sir.
छः साल हॉस्टल में रह लिया, उसको तो उत्तरी ध्रुव पे भी आप छोड़ सकते हो। बहुत बढ़िया। From the boys side any representative of boys? Yes boy,
How, how is what you?
Yes sir.
library enjoy कर रहे हैं आज आप पहले दिन?
Yes sir, I am enjoying the library. It's very nice and it is air conditional and we are feeling nice here.
AC चाहिए या किताबें चाहिए?
Sir, first of all किताबें चाहिए, किताबें ज़रूरी है।
लेकिन साथ में एसी भी चाहिए, खाने, खाने के साथ बटर भी चाहिए।
ऐसे ही थोड़ा माहौल।
वेरी गुड, बहुत अच्छा। तो हमारे लाइब्रेरियन सर यहाँ पे बैठे हैं। लाइब्रेरियन सर आप बैठिए बैठिए, आप भी बताएं लाइब्रेरी की क्या खा-, खूबियाँ हैं आपकी लाइब्रेरी की।
जी सर, बहुत अच्छी वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ ये लाइब्रेरी बनी है। सर अभी तक मैंने ऐसी लाइब्रेरी कहीं भी नहीं देखी है और बच्चे भी इतने एक्साइटेड हैं। रीज़न है कि जो बच्चे जिस स्टेज पे यहाँ पढ़ रहे हैं उनमें क्यूरियोसिटी लेवल बहुत बड़ा होता है और उस क्यूरियोसिटी को सॉल्व करने के लिए conventional as well as digital दोनों ही तरीके की ये लाइब्रेरी बनी है।
तो ये थी Prince Sainik School और Prince NDA ACADEMY की library, digital plus conventional library. और मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि Prince Sainik School और Prince NDA ACADEMY में class six to twelfth and twelfth passed students के लिए एक ही कैंपस में schooling, coaching, hostel, mess, sports, library और इतने तरह की डेवलपमेंट की, होलिस्टिक एजुकेशन की क्वालिटीज़ मिलती हैं। और मैं साथ में ये भी दावा कर सकता हूं कि Prince Sainik School और Prince NDA ACADEMY में पढ़ने वाले बच्चे का ओवरऑल डेवलपमेंट है वो एक आम सीबीएसई स्कूल या आम आरबीएसई स्टेट बोर्ड स्कूल की तुलना में बहुत ही बेहतरीन होता है। इस कैंपस में एक के बाद एक अनेक सुविधाएं जुड़ती जा रही हैं। लंबी चौड़ी एक्सपर्ट टीचिंग फैकल्टी टीम है, मजबूत मैनेजमेंट टीम है और साथ में संसाधनों की तो कोई कमी नहीं। तो आम स्कूल में पढ़ने के बजाय Prince Sainik School में आएँ और अपने लाइफ की क्वालिटीज़, अपने आप का जो एक्सपर्टीज है, आपकी जो पर्सनैलिटी है, उसको एक्सप्लोर करें, डेवलप करें। Thank you.